हेलो दोस्तों, Anshtechnicaljobcenter YouTube channel पर एक बार फिर से मैं आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, मैं हूं प्रभाकर निषाद और यानी कि आप लोग शॉर्ट में हमें निषाद सर बोल सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों, आज मैं अपने YouTube channel Anshtechnicaljobcenter पर एक बहुत ही बड़ी गवर्नमेंट जॉब अपडेट का नोटिफिकेशन अपडेट लेके आप लोगों के सामने हूं। तो दोस्तों, आज हम जिस वैकेंसी को लेके आप लोगों के सामने हूँ वो एक गवर्नमेंट जॉब अपडेट है। तो अगर आप लोग गवर्नमेंट जॉब की तलाश में आईटीआई पास आउट हैं तो आप लोगों के लिए ये बहुत ही बड़ा मौका है। इस वैकेंसी को समझिए और पूरी जानकारी डिटेल से समझने के बाद ही आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई करिएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए हुए हम आपको पूरी जानकारी फुल डिटेल के साथ एकदम सरल भाषा में विलेज वाली लैंग्वेज में पूरी जानकारी समझाने वाला हूं, जिससे कि जो भी जानकारी होती है दोस्तों वो आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाया करे, ठीक है। तो नेम ऑफ पोस्ट की बात करें तो Bihar BSPHCL technical grade 3 junior account clerk, store assistant, junior engineer, assistant engineer requirement 2024, apply online for 2610 post, यानी कि 2610 पोस्ट है। बहुत ही बड़ी भर्ती है दोस्तों ये, ठीक है। तो आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई ज़रूर करिएगा, लेकिन पहले पूरी जानकारी आप लोग समझ लीजिएगा, उसके बाद ही इस फॉर्म को अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। पोस्ट डेट अपडेट की बात करें दोस्तों तो 22 जून 2024 को ये अपडेट आया हुआ है, आठ बजकर पचपन मिनट पे सुबह। Bihar state power holding company limited यानी कि BSPHCL has release the advertisement of technical grade 3 junior account clerk, store assistant, junior engineer, assistant engineer requirement exam vacancy 2024। यानी कि ये जो नोटिफिकेशन आया है दोस्तों, आप लोग इसको सरकारी रिजल्ट पे जाइए, वहाँ ऊपर में ही है, और आप लोग इस वैकेंसी को, इस वेबसाइट को ओपन करके वहाँ से इसका जो नोटिफिकेशन है वो डाउनलोड करिए और उसको पूरा नोटिफिकेशन जो है दोस्तों एक बार आप लोग भली भांति पढ़िए और समझिए कि क्या कुछ नोटिफिकेशन में दिया हुआ है, उसके बाद ही इस फॉर्म को अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। इस वीडियोज़ को लास्ट तक आप लोग देख लीजिए, पूरी जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियोज़ में बताने वाला हूँ, ठीक है। syllabus क्या रहेगा, एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, सारा कुछ बताऊंगा। Bihar state power holding company limited BSPHCL की तरफ से ये रिक्वायरमेंट आई है, जिसका एडवर्टाइजर नंबर जो है दोस्तों वो है zero one oblique zero five dash two zero two four, short details of notification, ठीक है।
सरकारी रिजल्ट पे मैंने पहले ही बताया कि आप लोगों को सरकारी गूगल पे जाना है, क्रोम पे, वहाँ से सरकारी रिजल्ट पे आपको जाके वहाँ से इस फार्म को जो भी जानकारी डिटेल्स लेना है वो ले सकते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट डेट की बात करें दोस्तों तो अप्लीकेशन बिगेन यानी कि इसका जो अप्लाई ऑनलाइन डेट है वो है बीस छः दो हज़ार चौबीस, यानी कि बीस जून 2024 से इस फार्म को अप्लाई आप लोग स्टार्ट हो गया है, अप्लाई कर सकते हैं। कब तक कर सकते हैं? उन्नीस सात दो हज़ार चौबीस, यानी कि इसका जो लास्ट डेट है वो है उन्नीस जुलाई 2024, ठीक है। अप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो जनरल, बीसी और ईबीसी के लिए पंद्रह सौ रुपये अप्लीकेशन फ़ीस रखा है इन्होंने, और एससी एसटी के लिए तीन सौ पचहत्तर रुपये, ठीक है। अब हम चलिए आपको एज लिमिट के बारे में बताते हैं दोस्तों। तो मिनिमम एज 18 years for technician grade second and junior electrical engineer के लिए रखा गया है, और मिनिमम एज 21 year for other post. Maximum age जो रखा गया है वो है सैंतीस साल। इसके अलावा भी आपको जो भी BSphcl की तरफ से जो भी रूल रेगुलेशन होगा उस हिसाब से आपको एज में छूट भी मिलने वाला है, ठीक है। चलिए दोस्तों मैं इस वैकेंसी को थोड़ा डिटेल से आपको समझाता हूँ। पोस्ट नेम आप लोग देखिए, technician grade third, advertiser number है दोस्तों zero five oblique two zero two four. Total post है दो हज़ार, तो यानी कि बहुत ही बड़ी पोस्ट है दोस्तों। टेक्निकल ग्रेड थर्ड यानी कि इसी वैकेंसी के लिए, इसी पोस्ट के लिए जो आईटीआई पास कैंडिडेट्स हैं वो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकेंगे। तो 2000 पोस्ट है दोस्तों, और एलिजिबिलिटी जो रखा गया है वो है क्लास टेंथ यानी कि matric exam passed with two year ITI certificate in electrician trade. ये चीज़ आप लोग समझ लीजिए कि इस वैकेंसी को, इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आपको सिर्फ आईटीआई इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से पास आउट कैंडिडेट्स ही इस फॉर्म को अप्लाई कर सकेंगे, ठीक है। अदरवाइज आपने किसी और ट्रेड से आईटीआई की है तो आप लोग इस वैकेंसी को ऑनलाइन नहीं कीजिएगा, क्योंकि ये जो वैकेंसी ओपन हुई है BSPHCL की तरफ से वो ओनली टेंथ पास प्लस उसके साथ साथ दोस्तों आपको आईटीआई पास होना चाहिए इलेक्ट्रीशियन से, ठीक है। जूनियर अकाउंट क्लर्क की बात करें तो 300 पोस्ट है। Bachelor degree in commerce BCom from any recognised university in India, यानी कि bachelor degree in commerce BCom from any recognised university in India, यानी ये क्वालिफिकेशन अगर आपके पास है तो आप लोग जूनियर अकाउंट्स क्लर्क के लिए आप फॉर्म को अप्लाई कर सकेंगे, जिसके लिए जो टोटल पोस्ट है वो है 300, ठीक है।
क्रॉसपोंडेंस क्लर्क के लिए जो रखा गया है डेढ़ सौ पोस्ट है दोस्तों। Bachelor degree in any stream from any recognised university in India, ठीक है। स्टोर असिस्टेंट की 80 पोस्ट है, इसके लिए भी यही क्वालिफिकेशन है। Junior electrical engineer JE GTO के लिए जो टोटल पोस्ट है वो है 40 post. Diploma in electrical engineering from any recognised institute in India, ठीक है। असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर यानी कि जीटीओ के लिए जो है वो टोटल पोस्ट 40 है। B BTech degree in electrical, electrical and electronics engineering, general के लिए 60% मार्क चाहिए और बीसी ईबीसी के लिए 55% मार्क रहना चाहिए। एससी एसटी के लिए 50% मार्क्स होने चाहिए, तो ही आप लोग असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर की पोस्ट के लिए इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी पूरी डिटेल से ये वैकेंसी की कितनी कौन सी पोस्ट है, किस पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसी है और क्या क्वालिफिकेशन रखा है इन्होंने, मैंने बता दिया आपको, ठीक है। अभी चलिए मैं आपको बताता हूँ कैटेगरी वाइज वैकेंसी डिटेल्स। सबसे पहले टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड की बात करें तो जनरल के लिए 500 है, ईडब्ल्यूएस के लिए 200 पोस्ट है, एससी के लिए 400, एसटी के लिए 40, ईबीसी के लिए 500, बीसी के लिए 360, टोटल पोस्ट जो है वो है 2000, ठीक है। जूनियर अकाउंटेंट क्लर्क के लिए जनरल के लिए 70 पोस्ट है दोस्तों, ईडब्ल्यूएस के लिए 30, एससी के लिए बासठ, एसटी के लिए 7, ईबीसी के लिए 80 पोस्ट है, बीसी के लिए 55 और टोटल पोस्ट जो है वो 300, ठीक है। क्रॉसपोंडेंस क्लर्क के लिए दोस्तों 38 पोस्ट जनरल के लिए है और ईडब्ल्यूएस के लिए 15 पोस्ट है, एससी एसटी के लिए सॉरी दोस्तों एससी के लिए 30 पोस्ट है, एसटी के लिए 3, ईबीसी के लिए 37 पोस्ट और बीसी के लिए 27 पोस्ट, ठीक है। तो दोस्तों इसी प्रकार ये पूरा नोटिफिकेशन है, डिटेल्स है। आप लोग सरकारी रिजल्ट पे जाइए, वहाँ से इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और वहाँ से सबसे पहले आप लोग इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, उसको भली भांति पूरी तरह समझ लीजिएगा। जो भी जानकारी अगर हमारे समझाने से न समझ में आई हो तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर उस नोटिफिकेशन पे हर चीज़ है एक एक पॉइंट समझने के बाद ही आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कीजिएगा। अब दोस्तों देखिए, मैं आप लोगों को इसका जो syllabus है उसके बारे में कुछ बात करना चाहता हूँ। ओनली टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड के लिए, जिसमें कि आईटीआई पास कैंडिडेट्स इस फॉर्म को अप्लाई करने वाले हैं, उनके लिए जो जो syllabus है दोस्तों ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है, बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि जो एग्ज़ाम होगा आपको इसी syllabus पे ही होगा, ठीक है। इन्होंने बताया कि syllabus for conduct for CBT to the post the post of technical grade third, ठीक है।
जनरल नॉलेज की बात करें तो टेंथ लेवल से आपका वो जनरल नॉलेज आने वाला है, जिसमें जनरल नॉलेज में आएगा current affairs, national and international, Indian history, Indian geography, Indian polity और साइंस एंड टेक्नोलॉजी, ठीक है। इसके बाद आएगा दोस्तों लॉजिकल रीजनिंग, ये भी आएगा टेंथ लेवल, ठीक है। एनालाइजिस और semi lights, problem solving, relationship concept, space visualisation, arithmetical number series, arithmetical reasoning, ये सब आएगा लॉजिकल रीजनिंग में। टेंथ लेवल का ये भी होगा। जनरल हिंदी आएगा दोस्तों, ये भी टेंथ लेवल का आएगा, जिसके अंदर ग्रामर और वोकाबुलरी ये सब रहने वाला है दोस्तों। तो जो भी एग्ज़ाम होगा दोस्तों, जो इसका जो syllabus है वो है टेंथ लेवल का, यानी कि जो भी सब्जेक्ट आएंगे, जो भी syllabus इन्होंने बताया वो टेंथ लेवल है, चाहे वो जनरल हिंदी हो, चाहे वो रीजनिंग हो, चाहे वो जनरल नॉलेज हो या फिर जनरल इंग्लिश हो, वो आएगा टेंथ लेवल, ठीक है। बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर का जो होना चाहिए, फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर दोस्तों, इसके अंदर आपको जो नॉलेज होना चाहिए वो है CPU, memory, hard disk, input output device, knowledge of number system, ये सब आपको बेसिक नॉलेज यानी कि फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर के अंदर ये सब नॉलेज होना चाहिए। Basic knowledge of M S office, M S Word, M S Excel, M S PowerPoint, ये सब जानकारी आप लोगों को दोस्तों होना चाहिए। आप लोग इस syllabus को समझ लीजिए, इसको डाउनलोड कर लीजिएगा वहीं से, सरकारी रिजल्ट पे ही है, ठीक है। इसके बाद ही आप लोग इसी हिसाब से तैयारी करिए। अब हम सबसे पहले बात करते हैं तो टेक्निकल जो आईटीआई जो ट्रेड से जो क्वेश्चन आने वाले हैं वो कौन-कौन से चैप्टर से आने वाले हैं, तो आप लोग इसको समझिए। Technical paper as per final year syllabus of ITI in electrician trade, AC machine winding, ultrameter, circuit breakers, DC drive, DC machine winding, domestic appliance, illumination, industrial wiring, machine control cabinet, control panel, layout, assembly, wiring, power generation, single phase inductor motor, synchronous motor, thermal hydraulic, nuclear, non conventional, three phase induction motor, transformer winding, trans transmission of electrical power, ये सब जानकारी आपको होना चाहिए। इसी से, इन्हीं से रिलेटेड चैप्टर से ये क्वेश्चन जो है वो आने वाले हैं आपके इस एग्जाम में। तो दोस्तों ये थी पूरी जानकारी जो कि Bihar state power holding company limited की तरफ से वैकेंसी आई है, उसकी पूरी जानकारी मैंने आप लोगों को बता दी है। तो दोस्तों ये जानकारी कैसी लगी आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोज में next campus placement notification update या गवर्नमेंट जॉब अपडेट लेके। तब तक के लिए दोस्तों थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद दोस्तों।